Five daily morning habits for better life. Number one, सुबह शांत रहना। दिमाग को शांत करने का सबसे आसान तरीका है कहीं शांत और अच्छी जगह पर बैठकर अपनी सांस पर फोकस करें। किसी भी तरह आपको अपने आप को मॉर्निंग में शांत रखना है और अपनी सुबह की शुरुआत को चिंताओं से नहीं भरना है। अगर आप सुबह सुबह बुरे विचारों को अपने दिमाग में हावी होने देंगे तो आपका पूरा दिन बिगड़ सकता है। अगर आप अपने दिमाग को किसी भी तरह सुबह में शांत कर देते हैं तो आपका पूरा दिन अच्छा जा सकता है। नंबर टू, अफर्मेशन। अफर्मेशन आपको सुबह में पूरी तरह से पॉजिटिव कर देगा। सुबह आप खुद से ये बोल सकते हैं कि मैं खुश हूँ, मेरे पास जिंदगी में बहुत कुछ है, मेरी जिंदगी में थोड़े दुख हैं लेकिन मैं उनसे लड़ने की हिम्मत रखता हूँ। मेरे पास बहुत अच्छे रिश्तेदार हैं जो मेरी मदद करने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। मेरे पास अच्छी बॉडी है, कई लोग के पास तो हाथ तक नहीं है, पैर तक नहीं है। मुझे सुबह का नाश्ता नसीब होगा जो बहुत लोगों को नहीं होता है। मैं कितना खुश नसीब हूँ, मेरी जिंदगी अच्छी है और मैं इसे और अच्छी बनाने के लिए उठा हूँ। नंबर थ्री, सुबह एक्सरसाइज करना। वैसे ये बहुत ही कॉमन सी चीज है और छोटी सी चीज है, लेकिन लोग इसे भी नहीं करते। दिमाग का इतना काम करने के बाद आता है संयम, मतलब शरीर का काम करना। वैसे मैं आपसे सुबह में जिम करने की या भारी एक्सरसाइज करने के लिए नहीं कह रहा हूँ, बस आपको हल्की सी छोटी छोटी एक्सरसाइज करनी है और ऐसे एप्लीकेशन आपको बहुत मिल जाएंगे जो आपको आरामदायक लगे। ये फिर हेडफोन लगाकर आप अपना मनपसंद गाना सुनते हुए मॉर्निंग वॉक पर जा सकते हैं। अगर आपको दौड़ना पसंद है तो आप दौड़ सकते हैं, क्योंकि ये छोटी सी एक्सरसाइज ही आपको एकदम फुर्तीला बना देगी और आपको काम करने में और भी मजा आएगा। नंबर फोर, सुबह पढ़ने की आदत। वैसे आजकल की जनरेशन को ये सारी आदतें बेकार सी लगने लगी हैं, क्योंकि उन लोगों को सुबह सुबह एक्सरसाइज करना पसंद नहीं है, सुबह सुबह पढ़ना पसंद नहीं है, सुबह सुबह अफर्मेशन करना पसंद नहीं है, सुबह सुबह अपना टू do list बनाना पसंद नहीं है। लेकिन सुबह पढ़ने की आदत बहुत ही जरूरी है। जैसे ही आप मॉर्निंग वॉक करके घर पर आओगे तो आपको थोड़ा बहुत पढ़ लेना चाहिए। इंटरनेट पर किसी भी सफल इंसान के बारे में आप पढ़ सकते हैं। अगर आप दिन में एक ही सफल इंसान की बायोग्राफी पढ़ोगे तो आप अपनी जिंदगी में तीन सौ पैंसठ दिनों के अंदर तीन सौ पैंसठ लोगों की जिंदगी को जान पाओगे। या फिर आप ऐसा भी कर सकते हो कि आप किसी भी एक किताब का सिर्फ एक ही पन्ना पढ़ना है, जिससे आप पूरे दिन में एक नई चीज जरूर सीखोगे। इंटरनेट पर आपको पढ़ने के लिए बहुत सारी पॉजिटिव किताबें मिल जाएंगी, बहुत सारे पॉजिटिव ब्लॉग्स भी मिल जाएंगे। नंबर फाइव, सुबह अपने विचारों को लिखना। जैसा कि मैंने पहले बोला कि लोग टू do list बनाने का मतलब ही नहीं समझते। जैसे कि आपका पढ़ने का समय खत्म हो जाता है, उसके बाद आप अपने कुछ विचार जरूर लिखो, आपको क्या करना है और कब तक करना है और आपके क्या क्या गोल्स हैं, वो सारी चीजें सुबह सुबह लिखिए। इस तरह से आप अपने आप को ट्रैक कर सकते हैं। आपको पता होता है कि आप कहाँ हैं और कहाँ तक आपको पहुँचना है, और आपको हर बार पता चलता रहेगा कि आप कितना आगे बढ़े। आप हर रोज अपने दिन का डेटा शीट बना सकते हो और उसमें भी आपको सिर्फ पाँच मिनट लगेंगे।